के बारे में मेरे को आज पक्का से यकीन भी हो रहा था, डाटा भी समझ में आ रहा था, बस मेरे से मिस हो गया पूछना, नहीं तो मैं पूछता जरूर, लेकिन सुबह मैंने आपको नोटिस जरूर करवाया था। आईआरबी देखते ही देखते 14 परसेंट ऊपर है।
और डिम्पी आज केवल देखिए ना, न केवल आईआरबी, बाकी इंफ्रा स्टॉक्स भी देखिए।
हाँ,
एनबीसीसी देखिए करीब साढ़े सात परसेंट की मजबूती, एनसीसी देखिए वहाँ अच्छी मजबूती, एससीसी देखिए वहाँ अच्छी मजबूती देखने को। ये मजबूती क्यों है? कुछ एक्सक्लूसिव खबर है स्वदेश के पास बजट से जुड़ी हुई।
तो फिर बताइए फिर नेकी और पूछ पूछ।
प्रकाश से समझते हैं क्या एक्सक्लूसिव खबर है, उसके बाद गौरांग सर से बात करेंगे कि इंफ्रा स्टॉक्स में क्या करना चाहिए बजट से पहले।
देखिए, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से अंतरिम बजट में सरकार जो कैपिटल एक्सपेंडिचर टारगेट है उसमें करीब 15 परसेंट तक की बढ़ोतरी कर सकती है। हालांकि ये अंतरिम बजट है, लेकिन उसी प्रोपोर्शन में अप्रैल से जून महीने के बीच जो कैपिटल एक्सपेंडिचर की ज़रूरतें होगी या जो टारगेट है उसमें बढ़ोतरी की जा सकती है और सूत्र हमें बता रहे हैं कि इसमें करीब 15 परसेंट तक की बढ़ोतरी की जा सकती है। इसके अलावा सरकार जो है फिस्कल प्रूडेंस और कैपिटल एक्सपेंडिचर के बीच में एक सामंजस्य बिठाने की कोशिश करेंगी करेगी और उसी के हिसाब से ये ऐलान किए जाएंगे। अगर आप इम्पॉर्टेंट सेक्टर्स देखें जिनके लिए सबसे ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर की, जिसमें सबसे ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर की बढ़ोतरी की जा सकती है वो है एनएचएआई, रेलवेज़, हाउसिंग। इन सेक्टर्स के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर में करीब 20 परसेंट तक की बढ़ोतरी की जा सकती है। हालांकि सरकार कैपिटल एक्सपेंडिचर में बढ़ोतरी करने के बावजूद भी जो फिस्कल प्रूडेंस है उसको मेंटेन रखेगी, जो जो रोड मैप तैयार किए गए हैं उसको उसका पालन करेगी और उसके हिसाब से जो टारगेट रखा गया है, अगर आप फिस्कल डेफिसिट के टारगेट की बात करें तो चालू वित्त वर्ष के लिए 5.9 परसेंट है। इसको ले, इसको अचीव करने को लेकर सरकार कॉन्फिडेंट है। इसके अलावा 2026 तक का जो टारगेट रखा गया है वो है 4.5 परसेंट। लिहाजा सरकार इसी टारगेट के हिसाब से आगे बढ़ रही है।
तो लगातार ET Now Swadesh पर आप एक से बढ़कर एक एक्सक्लूसिव खबरें देख रहे हैं जिसका बजट में ऐलान हो सकता है। गौरांग सर, जिस तरीके से ये माना जा रहा है कि सरकार ठीक है interim बजट है और फिर सरकार चुनाव में जाएगी, सरकार का एजेंडा सीधे तौर पे कि इस दौरान जो है ना इंफ्रा, रोड कंस्ट्रक्शन, इस पर जो है काम का जो चल रहा है उसमें कोई धीमापन ना हो, और इसलिए माना जा रहा है कि खर्च बढ़ा सकती है, ऐलान कर सकती है इस बजट में कैप, कैपिटल एक्सपेंडिचर का खर्च बढ़ा सकती है, 10 से लेकर 15 परसेंट बढ़ाने की बातें चल रही हैं। आप कैसे देखते हो और कोई इंफ्रा प्ले आपको पसंद आता है क्या इस लेवल पर बजट के थीम के आधार पर?
से ये सरकार काफी सूझबूझ समझ वाली सरकार है और कभी भी बजट अगर चुनाव के टाइम आता है तो पिछले बार दो बार हमने देखा है कि मन लुभावन बजट नहीं देते। ये विकास से जुड़ा हुआ, रोजगार बढ़ाने से, देश की अर्थव्यवस्था को सुधारने से, नीतियों में बदलाव करके जो फॉरेन इनफ्लोज है उसको बढ़ाने की बातें करती हैं। और हमारा मानना ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में तो आपको बढ़ावा करना ही पड़ेगा, क्योंकि पहले तो आपको जो पुराने ढांचे हैं उसको दुरुस्त करके आधुनिक बनाने पड़ेंगे और उसी तरीके से आधुनिक नए ढांचे खड़े करने पड़ेंगे। वो फिर आप पोर्ट से जुड़े हो, रेलवे से जुड़े हो, एयरपोर्ट से जुड़े हुए हो, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स हो या फिर आम जनता के लिए हो। निर्माण कार्य मेरे ख्याल से चुनाव के पश्चात नतीजे आएंगे और निर्णायक तरीके से सरकार केंद्र में बैठ जाएगी और जोर से होगा। सीमेंट और लोहे की यानी कि धातु की खपत भी उसी तरीके से ऊपर जाएगी, बिकॉज क्योंकि ये दोनों कमोडिटी के बगैर आप एक मजबूत सक्षम टिकने वाला ढांचा नहीं बना सकते। कंपनीज जो हमें पसंद आती है वो है एनसीसी लिमिटेड, अभी आप शुरुआत में केएनआर कंस्ट्रक्शंस का की बातें हुई थी, उसके साथ पीएनसी इंफ्रा, एक कंपनी और है जिसका आईपीओ मेरे ख्याल से डेढ़ महीने दो महीने पहले आया था 120 या 130 के स्तर पे, वो है जेएसडब्ल्यू इंफ्रा। ये कंपनी जेएसडब्ल्यू इंफ्रा रोड से जुड़ी हुई नहीं है, लेकिन पोर्ट लॉजिस्टिक्स वगैरह से जुड़ी हुई है और मेरे ख्याल से आंध्र प्रदेश तेलंगाना में इनको एक पोर्ट भी मिला हुआ है कामकाज शुरू करने के लिए। तो ये सब कंपनियां इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी हुई हैं, वो हमें अच्छी लगती है।
ठीक है।